जीवन में प्रगती के लिए इनोवेशन मानव जीवन की निरंतर आवशक्ता है. समय के साथ प्रचलित प्रणाली और उसके परिणामों का निरंतर अवलोकन करने से तक्नीकी परिवर्तनों की समीक्षा की जानी चाहिए. उदाहरन के रूप में किसी त्रिभुज की रचना के लिए हमें कम से कम तीन एलिमेंट्स S-A-S-A-S-S-S की आवशक्ता होती है. यह पारम पर एक ज्ञान अभी तक सार्वभौमिक रूप से स्वीकार किया जाता है. वर्तमान में किनी दो भुजाओं के बीच के कोन को ग्यात करने के लिए नए अल्गोरिधम की खोज 2008 में हुई. इस खोज से गणित के कई प्रॉबलम सॉल्फ करने के तरीकों में बदलाव आया है. शगुन स्मार्ट जोमेट्री नोटबुक विशेश रूप से नए अल्गोरिथम द्वारा प्रॉबलम सॉल्फ करने के लिए डिजाइन की गई है. इस अभ्यास से छात्र नई स्किल सीख कर नौकरी प्राप्ट कर सकते हैं. यूनिट स्लोप ग्राफ नोटबुक शगुन स्मार्ट जोमेट्री नोटबुक का पेज ले आउट स्क्रीन पर दिखाया है. बाई और प्रिष्ट पर यूनिट स्लोप रेखाएं दर्शाई है. प्रत्यक प्रिष्ट पर ग्राफ की तीन रोव्स है. प्रत्यक ग्राफ में रेखाओं का मान इस इक्वल टू तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो और दस यूनिट है. ग्राफ की तीनों रोव्स के उप्योग से किसी त्रिभुज के तीन कोनों का मान किसी भी दो गुजाओं के मान से ग्यात किया जाता है. दाइं और का प्रिष्ट जोमेट्री के फिगर को ड्रा करने के बाद रिपोर्ट तयार करने के लिए है. इसमें प्रॉबलम का उदेश्य, प्रॉबलम हल की विधी, परिणाम और गतिविधी का निशकर्ष लिखा जाता है. पहली दो गतिविधिया उदाहरनात्मक है. यह चात्रों को प्रॉबलम हल करने की विधी एक्स्प्लेन करने के लिए है. बाद में कुछ नए प्रॉबलम दिये है, जिने चात्रों को प्रयोग द्वारा पूरा करना आवर्शक है. प्रवेंता प्रमान पत्र प्राप करने क के लिए गतिविधियों का सफल समापन आवर्शक है। यूवा उद्यमियों के लिए प्रोत्साहन। उद्यमी, व्यापारी और स्कूनों के शिक्षक निमलिखित तरीकों से जी मेट फाउंडेशन में भागीदार बन सकते हैं। 1. कक्षा 6 से 12 तक के किसी भी स्कूली छात्रों को शिक्षित करने के लिए प्रशिक्षित कर्मचारियों को जोमेटरी के फिगर को ड्रा करने की विधी का प्रशिक्षन। 2. जी मेट फाउंडेशन के प्रोडक्स की एजनसी या सोल डिस्टिब्यूटरशिप लेकर देश भर में शगुन स्मार्ट जियोमेटरी नोटबुक की मार्केटिंग को बढ़ावा देना। 3. जी मेट फाउंडेशन की सदस्यता लेकर बिजनेस प्रोमोटर पार्टनर बनने में रूची। जी मेट फाउंडेशन द्वारा प्रस्तावित है। कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जल जीवन मिशन को सफल बनाने के लिए आविशक है कि निकट्तम समुद्र तट से पानी को लिफ्ट करके सुखाग्रस स्थानों में समुद्र पानी की जील निर्मान करते हुए नदी के उदगम स्थल में भेज दिया जाए। चित्र में सीवाटर रिसाइक्लिंग को दिखाया है। इश्वर में हमें आधा जल चक्र दिया है और पाइपलाइन नेटवर्क से पानी को नदी के उदगम स्थल तक पंप की सहायता से पहुँचा कर जल चक्र को पूरा किया जा सकता है। रास्ते में उप्युक्त उचाई पर विशाल समुदरी जल जील का निर्मान करके संद्रहीत पानी से नमक निकालने के सन्यंत्र लगाए जाएंगे। नमक मुक्त पानी को राज्य में बहने वाली नदियों में छोडा जाएगा। इससे नदी और जमीन के जलस्तर में किसी भी मौसम में कमी नहीं होगी। यह सोचने का विशय है कि करोणों लोगों को रोजगार देने वाली इस सोशल इंजिनियरिंग परियोजना को 36 कर सरकार ने अभी तक क्यों नहीं लागू किया है। शगुन स्मार्ट जियोमेटरी एक्सरसाइज नोटबुक की विशेश्ता जियोमेटरी के किसी फिगर में दो भुजाओं के बीच के कोन का मान ज्याद करने के लिए शगुन स्मार्ट जियोमेटरी एक्सरसाइज नोटबुक डिजाइन की गई है। इसके उप्योग से स्कूली छात्रों का इंटेलिजेंस लेवल बढ़ता है। 2008 में जोमेटरी के नए कांसेप्ट की खोज हुई, जिसके अनुसार अब किसी त्रिभुज की रचना में मात्र दो एलिमेंट ही आवशक है। पूर्व धारना के अनुसार किसी त्रिभुज की रचना कम सए कम तीन एलिमेंट आवशक थे। नए अलगोरित्म के उप्योग को समझने और अभ्यास के लिए यहां वर्क बुक तैयार की गई है। जी मेट फाउंडेशन ने इस आई पी आर का पंजी करण करवया है। युवा प्रक्तिशील उद्यमियों से आवेदन आमंत्रित है जो देश के किसी भी भाग से नए प्रड़क्ट की मार्केटिंग में भागीदार बनने को इच्छुख है। साजेदारी शुल्क निम्नानुसार है। किसी भी ग्रैजवेट को पाँच हजार रुपए के मासिक वेतन पर भारत जोडो जॉप्स नेटवर्क में मैनेजर ट्रेनी की पोस्ट पर नियुक्त किया जाता है। शुरुआत में जॉब वर्क को लेकर पाँच दिन की ट्रेनिंग दी जाती है। प्रशिक्षन के बाद उमीदवार को स्क्रीन पर दिखाए गए विशिष्ट लक्षों के लिए पंद्रह हजार रुपए के मासिक वेतन दिया जाता है।